इलाइची को अपने घर में ग्रो करें क्योंकि यह एक मैडिसनल प्लांट है और इसकी खश्बू से हमारे घर का वातावरन जो है शुद बनता है यह इलाइची के बीज है मैं आपको दिखाती हूं यह इलाइची के बीज है इनको कई तरह के हीट्रों में रखकर सीड त्यार किया जाता है पर यह एक कोस्टल एरिये का प्लांट है पर अब हमारे यहां भी इसकी खेती बहुत नौर्फ साइड में भी इसकी खेती होनी शुरू हो गही है क्योंकि शर्थ यह है कि आप इसको बहुत अच्छी खुराग दें मैं आपको प्लांट लगाते हुए इसकी ख चैनल पर नहीं है और एक बात हो रहा है कि आप मेरे कमेंट बोक्स में आके मुझे बताएं ताकि मैं अपनी वीडियो में कोई कमी होगी तो उसे मैं आप दूर करूँगी अज़ मैं आपको ये का प्लाट लगाना बताऊंगी अपने पोर्ट में लगा सकते हैं और इसके लिए जो इसमें चाहिए थोड़ी सी इसमें खुराक ज्यादा चाहिए मैंने 50% garden soil ली है और super fast force और potash और इसमें मैंने थोड़ा सा bond meal भी लिया 10% के क्रीब मैंने bond meal और 20% मैंने cow dung बिल्कुल गली से रिखाद 20% के क्रीब ली है और इसका mixer बना के मैं आपको दिखाते हूं कि इसको हमने कैसे लगाना है प्लांट को है अब कर दोख में ने डिक्री रखके और इसको सोयल से इसी सोयल को अच्छी तरह से दबा दिया अब मैं इस प्लांट को लगाऊंगी इसमें जो बल्व होते हैं वो अपने हापी बढ़ते रहते हैं तो इसको मैंने सोयल डाल दी थी सोयल मैंने आपको दिखाई है इसमें मैंने हाई संब्सक्राइब दाला है आपको अच्छी हृथ बनी रहे और ठोड़ा समयने बोन मिल भी डाला है तो इसको जो वाटरिंग करनी है वह आपने खुब अच्छी तरह वाटरिंग करनी है और पूरा संलाइट में रखना है इसको संलाइट भी ऐसी हो जो फिल्टरल सनलाइट हो जैसे हमारे विर्क्षों की छन के आत्या और खूब अच्छी तरह से हो क्योंकि यह एक कोस्टल एरिये में होने वाला प्लांट है जैसे हमारे केरला करनाटका चन्नाई तमिलाडू वहां पे यह मसालों के रूप में उगाया जाता है तो वहां पे इसकी पैदावार बहुत अच्छी होते हैं अब हमारे नोर्थ में भी इसको खूब अच्छी तरह से उगाने लगे हैं और एक ऐसा है कि फोरस्ट सा बन जाता है आप देखेंगे कुछ टाइम के बाद इसी प्लांट में से कई प्लांट्स और बन जाएंगे और फोरस् को बिल्कुल नमी वाला रखना है और दोपी अच्छी देनी है फर्टिलाइजर विद हाई फासफॉर्स विद टू टाइम ए मंथ अगर हम इसको पोर्ट में लगाते हैं तो आप यह सोचके चलो कि इसको फासफॉर्स की जो फर्टिलाइजर देनी है वो इसको मंथ में देखाए बहुत अच्छी ब्रोथ है और इसकी और यह तक्रिवन उस टाइम के बागे फूट देना शुरू कर लेता है मेरी वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें लाइक का बटन भी दबा दें और साथ की साथ मेरे चैनल को अगर आप नए है तो जरूर सब्स क्विल अंगी पैंस